राजपुरोहित की गिरफतारी का मामला तूल पकड़ता जा रहा है दुर्गसिंग राजपुरोहित की गिरफतारी कोट के निर्देश पर हुई है लेकिन सवाल बिहार और राजस्थान पॉलिस के काम पर उठ रहे हैं इधर कोट ने दुर्ग सिंग राजपुरोहित को एक सितंबर तक नयाईक हिरासत में भीज दिया है यह हैं पत्रकार दुर्ग सिंग राजपुरोहित की करमस्थली राजस्थान का बाडमीर है पटना में इनके खिलाफ स्थी अत्याचार निरोधक अदिनिहम के तहत मामला दर्च है इस मामले में पॉलिस ने राजस्थान से उठाकर पटना लाई है जहां पेशी के बाद कोट ने इन्हें एक सितंबर तक नियाई खिरासत में भेज दिया है जिस मामले में दुर्ग सिंग राजपुरोहित की ग्रफतारी हुई है उससे खुद को वो अंजान बता रहे है F.I.R. के मताबिक पटना की राकेश पासवान नाम के एक युवक ने दुर्ग सिंग राजपुरोहित के खिलाफ शिकायत दर्च कराया था जिसमें उसने आरूप लगाया था कि 6 महीने पहले दुर्ग सिंग राजपुरोहित मजदूरी कराने राजस्थान लेके गए थे राजस्थान में पत्थर खरनन का काम कराया और मजदूरी नहीं थी पिता की तबियत खराब होने के बाद राकेश वापस घर लौटाया 15 अप्रेल को दुर्ग सिंग पटना आए और बाडमेर जाने को कहा इनकार करने पर दुर्ग सिंग ने धमकी दी और जातिशूचक शब्दों का इस्तेमाल किया दो जून को कोट में राकेश का बयान दर्ज हुआ 9 जुलाई को कोट ने वारंट जारी किया पटना पुलिस ने वारंट की कौपी बाडमेर एस्पी ने दुर्ग सिंग राजपुरोहित को गिरफतार कर पटना भीज दिया जहां पिर बहोर थाना पुलिस ने उसे मंगलवार को कोट पेश किया दुर्ग सिंग राजपुरोहित पर लगे इस आरोफ को उनके पिता ने साजश करार दिया है मामले की तह तक पहुचने के लिए मेडिया की टीम ने पिडित राकेश पासवान के पते पर उसे खोजने की कोशिश की राकेश पासवान ने वर्तमान पता पटना के दिगा इस्तित घाट नमबर 90 का दिया है लेकिन वहां उससे मुलाकात नहीं हो पाई परताल में इस मामले में कई पेच भी सामने आ रही है जैसे दुर्ग सिंग राजपरोहित कभी बिहार नहीं आने का दावा कर रही है माइन्स के किसी कारोबार में शामिल नहीं होने की बात कह रही है अप्रैल महीने में बाड मेर में होने का सबूत पेश कर रही है आरोप लगाने वाला राकेश पासवान अब तक सामने नहीं आया सूत्रों के हवाले से खबर है कि राकेश ने मामला दर्च नहीं कराया गोट में इन दाओं पर चर्चा होगी जहां दूद का दूद पानी का पानी होगा लेकिन दुर्ग सिंग के गुरू धुरूव सिंग का कहना है कि उनके शिश्य को साजिश के तहत फसाया गया है जब तक शिश्य को न्याय नहीं मिलेगा वो उसकी लडाई लड़ते रहेंगे इसने अगर कभी भी पटना एक दिन नहीं एक शण के लिए भी आया हो तो इसकी कोल डिटेल के लवाज ये किसी भी वान से आया है तो उस वान का भी पता चलना चाहिए किस वान से है जुड़े इस मामले में कोड का फैसला क्या होता है उस पर सब की निगाहे रहेंगी क्योंकि कहा जा रहा है कि ये मामला बिहार के किसी रसूखदार शक्स से जुड़ा हुआ है जिसकी सियासी गलियारे में बड़ी पैठ है पटना से संजय और स्वापनिल के साथ ब्यूर रिपोर्ट जी मेट